नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका कंज्यूमर अड्डा में। आपके साथ मैं हूं विपिन भट्ट, सी एन बी सी आवाज और एपेक्स कैश स्टूडियो से। तो आज हम बात करेंगे Sero Survey की और जानेंगे कि क्यों जिसके जो नंबर आते हैं वो आखिर कितनी राहत भरे नंबर होते हैं। इस बार हम बात उठाएंगे देश की आर्थिक राजधानी मुंबई से, जहां लेटेस्ट Sero Survey में छियासी परसेंट से ज्यादा लोगों के अंदर antibodies मिली है। अब छियासी परसेंट लोगों में antibody का मिलना यानी हर्ड इम्यूनिटी का आना, और ये हर तरह के लोगों में मिली है। अलग अलग नंबर्स अभी स्क्रीन पर आपके सामने आएंगे, जिसमें ऐसे लोग भी शामिल हैं जो वैक्सीनेटेड थे, जो फुली वैक्सीनेटेड थे, जिनको सिंगल डोज लगाया है, जिन्हें कोई भी वैक्सीन नहीं लगी है। ऐसे लोगों में भी ऑलमोस्ट जो कि वैक्सीन अभी तक नहीं ले पाए हैं उनमें भी परसेंटेज अस्सी से ऊपर है, और ऐसे लोगों में भी जिन्हें वैक्सीन लगी है वो अस्सी छियासी के ऊपर है। इसका मतलब यह है कि एक मेजॉरिटी ऑफ जो आबादी है, चाहे वो वैक्सीनेटेड है चाहे नहीं है, corona के थ्रू हो चुकी है और उसके अंदर उससे लड़ने के लिए antibody मौजूद है। तो corona की इस लड़ाई में ये जो नंबर है ये कितना इंपॉर्टेंट है। आपको याद होगा कि कुछ महीने पहले आ, हमने नेशनल Sero Survey भी देखा था, जिसमें सरसठ या अड़सठ परसेंट या ऑलमोस्ट आप कह दीजिए देश की सत्तर परसेंट आबादी में antibody मिलने की बात सामने आई थी। तो ये सीरो सर्वेस कितने इंपॉर्टेंट है और कितना बड़ा इंडिकेशन देते हैं कि हम corona से लड़ाई में कहां खड़े हैं, आज उसी पर बात होगी। इसके लिए हमने कुछ खास मेहमान बुलाए हैं, कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं डॉक्टर ओम श्रीवास्तव, जो कि हेड ऑफ इन्फेक्शियस डिसीजेज हैं जसलोक हॉस्पिटल में मुंबई में, लेकिन साथ ही आप महाराष्ट्र कोविड टास्क फोर्स के सदस्य भी हैं। साथ ही शामिल हो रहे हैं डॉक्टर दीवा संदीप दीवान, जो कि डायरेक्टर हैं क्रिटिकल केयर के एफ एम आर आई, और डॉक्टर राकेश कुमार जायसवाल, जो कि डायरेक्टर और एच ओ डी हैं कार्डियोलॉजी फोर्टिस मोहाली के। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो डॉक्टर दीवान, हम आपसे शुरुआत करते हैं कि आप, मैंने जिक्र किया कि ये ताज़ा सर्वे है देश की आर्थिक राजधानी मुंबई से, जहां पर छियासी परसेंट से ज्यादा लोगों के अंदर antibodies मिली हैं। आ, ये Sero Survey की रिपोर्ट क्या बताती है? क्या हम corona के खिलाफ लड़ाई में वहां पर आके खड़े हो गए हैं जहां पर हम कह सकते हैं कि अब महानगरों में हमारे पास हर्ड इम्यूनिटी है और लोग सुरक्षित हैं? राइट right. तो सर, आप जब हम कहते हैं कि अलग अलग कंडीशंस में हमारे लोग हैं, चाहे वो स्लम में, क्योंकि बॉम्बे एक ऐसा शहर है जहाँ पे बड़ी मिक्स पॉपुलेशन है और एक बड़ी आबादी जो है वो स्लम में रहती है, लेकिन वहां पर भी अच्छी खासी तादाद में इनफैक्ट जो लोग प्रॉपर बिल्डिंग्स में रहते हैं या सैनिटाइज प्लेसेस में रहते हैं उनसे ज़्यादा antibodies मिली है, या उल्टा कह लें कि जो लोग बिल्डिंग में रहते हैं उनके अंदर भी छियासी परसेंट के आसपास antibody, यानी दोनों पॉपुलेशन, दोनों तरह की पॉपुलेशन इक्वली इंपैक्ट हुई है।
देखिए, ये ऑब्वियसली एनकरेजिंग रिजल्ट है जो Sero Survey आया है। अस्सी परसेंट से अबव antibody अभी तक किसी भी Sero Survey के अंदर uh, नहीं पाई गई, तो यस एनकरेजिंग है। और आपने ठीक कहा, ये मिक्स्ड पॉपुलेशन में है, ये यही शो करता है कि धीरे धीरे हम हर्ड इम्यूनिटी की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और वो रिफ्लेक्ट भी हो रहा है। अगर आप महाराष्ट्र के नंबर्स देखें और ख़ासकर मुंबई के नंबर्स देखें तो कॉन्स्टेंटली कोविड के नंबर्स जो हैं वो धीरे धीरे कम है। अब वो है, इस पे डिपेंड करेगा कि जब पार्शियल लॉकडाउन ओपन होते हैं किस तरह से, जब पॉपुलेशन जो है वो फुल ट्रैवल और फुल जॉब्स में लोग जाते हैं तो आगे कैसे रिस्पॉन्स होगा। बट इसका मतलब ये नहीं है कि हमें इन्फेक्शन नहीं हो सकता। देखिए, आप चाहे वैक्सीनेटेड हैं, चाहे आपकी बॉडी में antibodies हैं थ्रू वैक्सीनेशन और थ्रू नेचुरल डिजीज़ इम्यूनिटी, तब भी साठ टू सेवेंटी परसेंट ही प्रोटेक्शन आपको मिलता है। बीस से तीस प्रतिशत अभी भी आपका रिस्क कोविड होने का रहता है। तो यस, इससे रिस्क कम होगा। नंबर्स ओवरवेलमिंगली हाई नहीं होने चाहिए, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कोविड इन्फेक्शन नहीं हो सकता, अभी भी होने के चांसेस हैं। इसलिए कोविड बिहेवियर को अभी भी अपने साथ संभाल के रखना बहुत ज़रूरी है।
जी, हो रही मुंबई के Sero Survey की, जहां पर बड़े इंकरेजिंग नंबर्स आए हैं, सत्तासी परसेंट से ज्यादा पॉपुलेशन को antibodies मिली है और अलग अलग स्लम ड्वेलिंग पीपल या जो हाई राइज में रहते हैं हर तरीके के, और ऐसे लोग वैक्सीनेटेड नॉन वैक्सीनेटेड लोग सब में अस्सी परसेंट से ऊपर है। अब हम यही बात कर रहे थे कि क्या ये राहत की बात है। चलिए इस बातचीत को हम आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर दीवान, अब, अब हम यहां से आगे बढ़े, अभी तो कोई नेशनल सर्वे नहीं हुआ है, लेकिन क्या अगला नेशनल सर्वे आता है तो हम ये उम्मीद करें कि आ, उस नेशनल सर्वे में नेशनल लेवल पर भी यही चीज निकल कर आएगी?
देखिए, मेरे को ये लगता है कि जो antibodies हैं और वैक्सीनेशन का स्टेटस अगर आप देखें तो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में वैक्सीनेशन का स्टेटस बहुत अच्छा है। अगर मैं स्पेशली गुड़गांव दिल्ली एन सी आर की बात करता हूँ तो गुड़गांव एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ almost hundred percent first vaccination हो चुका है और सेकंड वैक्सीनेशन भी सिक्सटी सिक्स परसेंट तक आ गया है। सो, अगर नेशनल सर्वे की बात कर रहे हैं तो हमें थोड़ा सा इनको मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के बियॉन्ड जाके देखना पड़ेगा, आ, क्योंकि हमें पता है कि वैक्सीनेशन की ड्राइव, वैक्सीनेशन की एक्सेप्टेंस और rate of vaccination major cities में तो काफ़ी अच्छा है, टीयर वन सिटीज़ में। तो टीयर टू टीयर थ्री के में क्या स्टेटस है, किस तरह का सीरो सर्वेलेंस चल रहा है, क्या सीरो पॉजिटिविटी है, कितना antibodies है, कितनी परसेंटेज ऑफ लोगों में antibody डेवलप्ड है, कितना परसेंट वैक्सीनेटेड है, वो एक इंटरेस्टिंग डेटा होगा जो हमें ये बताने में मदद करेगा कि छोटे शहरों में किस टाइप का डिजीज़ का पैटर्न देखने की उम्मीद हमारे पास हो सकती है। जहाँ तक बड़े शहरों का बात है, मुझे लगता है कि सीरो सर्वेलेंस जो जो आए हैं मुंबई के, ज़्यादातर बड़ी सिटीज़ में उसी तरह के पैटर्न पे हमें Antibody का परसेंटेज मिलेगा।
रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं, राइट। तो डॉक्टर।
लेकिन।